26 जुलाई 2023 को कारगिल विजय दिवस की 24वीं वर्षगांठ मनाई जा रही है। तो आज की इस क्लास में हम लोग कारगिल युद्ध के बारे में बात कर लेंगे और जो ऑपरेशन विजय चलाया गया था उस पर भी हम लोग बात करेंगे। कुछ और भी महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, आंकड़े हैं, उनके बारे में भी हम लोग जानेंगे। और आप देखेंगे ये युद्ध 3 मई से शुरू हुआ था और 26 जुलाई 1999 तक चला था, यानी कि 2 महीने 3 सप्ताह 2 दिन चला था ये। ये भी आप लोग याद रखिएगा। और कारगिल को आप लोग देखना चाहें तो पहले कारगिल आपका जम्मू कश्मीर का एक जिला हुआ करता था, लेकिन आप सभी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर से 370 और 35 से हटने के बाद जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांट दिया गया, लद्दाख और जम्मू कश्मीर, दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो अब कारगिल लद्दाख का एक जिला है। लद्दाख की राजधानी लेह है, इसकी सीमा चाइना, अफगानिस्तान और पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में आप देखिए जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश से लगती है। पाकिस्तान से आप देखिए लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, हमारे 5 राज्यों की सीमा लगती है पाकिस्तान से। 1947 तक हमारा ही हिस्सा था ये। और अभी भी आप देखिए जो पीओके वाला हिस्सा देखते हैं ना, पाकिस्तान कब्जा किए हुए है इस पर, हमारा हिस्सा है वो, हम लोगों ने अपना अधिकार छोड़ा नहीं है, ये याद रखिएगा। तो चलिए इसकी टाइमलाइन हम लोग देख लेते हैं। तो आप देखिए युद्ध 3 मई को भारत के जम्मू और कश्मीर के कारगिल जिले में शुरू हुआ था। उस समय जम्मू कश्मीर का हिस्सा था ये, और 26 जुलाई 1999 को समाप्त हुआ था। संघर्ष तब शुरू हुआ जब पाकिस्तानी सैनिकों और आतंकवादियों ने भारतीय प्रशासित क्षेत्र में घुसपैठ की और नियंत्रण रेखा के साथ कई रणनीतिक पहाड़ी, पहाड़ी ऊंचाई पर कब्जा कर लिया। और हमारे सैनिकों को इतना नुकसान इसलिए उठाना पड़ा क्योंकि आप देखिए वो ऊंचाई पर बैठे हुए थे, हमारे सैनिक नीचे से लड़ रहे थे। ये टाइमलाइन है। 3 मई 1999 को क्या होता है, कारगिल में स्थानीय जो चरवाहे थे उन्होंने भारतीय सेना को ये जानकारी दी कि इस क्षेत्र में पाकिस्तानी सैनिक और आतंकवादी आ चुके हैं यहाँ। फिर आप देखें 5 मई 1999 को भारतीय सेना के जवानों को इलाके में गश्त के लिए भेजा जाता है और 5 अधिकारियों को पाकिस्तानी सेना ने पकड़ लिया, बाद में उन्हें मार डाला था। फिर आप देखिए 5 मई 1999 को पाकिस्तानी सेना ने कारगिल में भारतीय सेना के गोला बारूद के ढेर को नष्ट कर दिया। फिर आप देखेंगे कि 10 मई से 25 मई 1999 तक आगे की घुसपैठ का पता चलने से कारगिल में अतिरिक्त बलों की रणनीतिक तैनाती को बढ़ावा मिला। भारतीय सेना क्षेत्र सेना ने क्षेत्र को मजबूत करने के लिए कश्मीर से अपने सैनिकों को जुटाकर कारगिल में बढ़ती स्थिति का जवाब दिया। भारतीय सेना ने पाकिस्तानी सैनिकों द्वारा कब्जाई, कब्जा की गई ऊंचाइयों पर कब्जा करने के लिए ऑपरेशन विजय शुरू किया। क्या किया? ऑपरेशन विजय किया।
विजय शुरू किया। फिर आप देखिए 26 मई 1999 को भारतीय वायुसेना ने ऑपरेशन सफेद सागर शुरू किया और पाकिस्तानी ठिकानों पर हवाई हमले शुरू कर दिए। किसने? हमारी भारतीय वायुसेना ने। फिर आप देखिए कि 27 मई 28 मई 1999 को भारतीय वायुसेना के तीन विमान मिग 21, मिग 27, एम आई सत्रह को पाकिस्तानी सेना ने मार गिराया। और 31 मई 1999 का दिन आता है, भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने पाकिस्तान के साथ युद्ध जैसी स्थिति की घोषणा की। फिर आप देखते हैं कि 1 जून 1999 आता है, पाकिस्तान ने कश्मीर और लद्दाख में नेशनल हाईवे एक पर गोले गोलाबारी शुरू कर दी थी। और 5 जून 1999 का दिन आता है, भारत ने तीन पाकिस्तानी सैनिकों से बरामद दस्तावेज जारी किए जो कि आधिकारिक तौर पर युद्ध में पाकिस्तान के सीधे तौर पर भागीदारी की पुष्टि करते थे। और पाकिस्तान की ये हरकत है कि वो आप देखते हैं कि उसके सैनिक शामिल भी रहते हैं तो वो इसे मानता नहीं है, वो कहता हम शामिल ही नहीं है इसमें। 9 जून 1999 को भारतीय सेना ने बटालिक सेक्टर में दो महत्वपूर्ण ठिकानों पर कब्जा कर लिया। फिर आप देखिए 10 जून 2023 को पाकिस्तान ने जाट रेजिमेंट से भारतीय सैनिकों के छह क्षत विक्षत सब लौटाए। फिर आप देखिए 11 जून 1999 का दिन आता है, भारत ने घुसपैठ में पाकिस्तानी सेना के शामिल होने का एक और सबूत जारी किया जो पाकिस्तानी जनरल परवेज मुशर्रफ और सीजीएस लेफ्टिनेंट जनरल अजीज खान के बीच इंटरसेप्ट की गई बातचीत थी। फिर आप देखिए 13 जून 1999 का दिन आता है और भारतीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने कारगिल का दौरा किया और सैनिकों को संबोधित किया। फिर भारतीय सेना ने टोलोलिंग टोलोलिंग हाइट्स पर दोबारा कब्जा कर लिया। पाकिस्तानी सैनिकों ने जवाबी कार्रवाई शुरू की, लेकिन भारतीय सेना ने उन्हें खदेड़ दिया। फिर 15 जून 1999 आता है, तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने पाकिस्तान के तत्कालीन प्रधानमंत्री नवाज शरीफ को कारगिल से सभी पाकिस्तानी सैनिकों और अनियमित बलों को तत्काल वापस बुलाने के लिए मजबूर किया। एक बात आप लोग याद रखिएगा, इस समय जब कारगिल युद्ध हो रहा था उस समय हमारे देश के राष्ट्रपति कौन थे? के आर नारायण भारत के राष्ट्रपति थे। और हमारे प्रधानमंत्री कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी। हमारे सेना प्रमुख कौन थे? जनरल वेद प्रकाश मलिक। और हमारे आप देखते ये आप लोग याद रखिएगा। और वायु सेना प्रमुख थे हमारे ए सी एम अनिल यशवंत टिपनिस। और पाकिस्तान के उस समय के राष्ट्रपति कौन थे? एम आर तरार। और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कौन थे? नवाज शरीफ। ये भी आप लोग याद रखिएगा। सेना प्रमुख कौन था उस समय उनका? जनरल परवेज मुशर्रफ। ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखते हैं कि 29 जून 1999 आता है, पाकिस्तान की संघीय सरकार के दबाव में पाकिस्तान की सेनाएँ भारत प्रशासित कश्मीर से पीछे हट गईं। 4 जुलाई 1999 का दिन आता है, भारतीय सेना ने टाइगर हिल पर पुनः कब्जा कर लिया।
और पाकिस्तानी सैनिक बटालिक सेक्टर से हट गए। 5 जुलाई 1999 को राष्ट्रपति बिल क्लिंटन से मुलाकात के बाद पाकिस्तानी पीएम नवाज शरीफ ने आधिकारिक तौर पर कारगिल से पाकिस्तानी सेना की वापसी की घोषणा कर दी। भारतीय सेना ने तेजी से द्रास पर कब्जा कर लिया। फिर आप देखते हैं 12 जुलाई 1999 का दिन आता है, पाकिस्तानी सैनिकों ने कारगिल से अपनी वापसी पूरी कर ली और नवाज शरीफ ने भारत से बातचीत का प्रस्ताव रखा। 14 जुलाई 1999 का दिन आता है, पीएम वाजपेयी ने ऑपरेशन विजय को सफल घोषित किया और पाकिस्तान के साथ बातचीत की शर्तें तय की। और आप देखें कि 26 जुलाई 1999 को कारगिल युद्ध आधिकारिक तौर पर समाप्त घोषित कर दिया गया और भारतीय सेनाएं विजयी हुई। अब आप देखिए इसमें कहा जाता है ऐसे अपने अपने आंकड़े हैं हमारे। अगर हम लोग भारतीय आंकड़ों के हिसाब से देखें तो हमारे सैनिक कितने शहीद हुए थे इसमें 527, घायल कितने हुए थे 1367, ये आप लोग याद रखिएगा। एक लड़ाकू विमान को मार गिराया था पाकिस्तानियों ने, एक फाइटर जेट जेट क्रैश हो गया था, एक हेलीकॉप्टर को मार गिराया था। और आप देखिए कहा जाता है पाकिस्तानी के सैनिकों की बात करें तो कई लोग कहते हैं 3000 मारे गए थे, कई लोग 4000 सैनिक मारे जाने की बात करते हैं। और ऐसा भी कहा जाता है हजारों में आप देखते हैं उनके घायल भी हुए थे। और हमारा क्षेत्र हम लोगों ने वापस ले लिया था, ये भी याद रखिएगा। तो एक शॉर्ट कहानी आप लोग कह सकते हैं कारगिल की और ऑपरेशन विजय की है। और ऊपर वाले से आप लोग दुआ करिए कि इस तरह की परिस्थिति ना बने और जो सैनिक हमारे शहीद हुए उनकी आत्मा को शांति मिले। उनके परिवार से आप देखिए, जिस परिवार का मेंबर कोई जाता है वही उस परिवार का दुख समझ सकता है। वो कहते हैं ना कि जिस पर बीतती है वही आप देखते हैं कि समझता है दुख क्या होता है। और ईमानदारी से अगर कोई अपना कर्तव्य निभाता है तो वो हमारे सैनिक हैं। आप सोचिए गर्मी हो, सर्दी हो, बर्फ़ पड़ रही हो, पानी गिर रहा हो, वो हमारी सुरक्षा करते हैं, हमारी सीमा की सुरक्षा करते हैं। इसलिए हम लोग चैन से सो पाते हैं, घूम पाते हैं और रह पाते हैं।